नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है farming Gyan चैनल में। इस समय कौन सा NPK का प्रयोग करें अगर अच्छे रिजल्ट लेने हैं तो, जैसे कि धान में ज़्यादा छिलका ना बने, तनों को मजबूत बनाना है जिससे बालियों का विकास अच्छे से शुरू हो सके, तो इस समय सही NPK कौन सा है और किसका स्प्रे करना होगा। है सभी चावल दानों में ठोस भरें और बीमारियों के प्रति सहन शक्ति बढ़े धान की फसल में बहुत ज़रूरी है। किसान भाइयों, अब तक तो हम लोगों ने बहुत कुछ प्रयोग किया है, लेकिन जो ये समय चल रहा है धान की फसल में, इसमें हमको NPK कौन सा प्रयोग करना चाहिए, कितनी डोज लेनी चाहिए और बेस्ट रिजल्ट आएगा, अच्छी फसल होगी। तो आप लोग यह वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। प्लीज़ हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को प्रेस कर दें, खेती से जुड़े वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक समय से पहुंचे। तो किसान भाइयों, बात आती है अब NPK। NPK तो बहुत से हैं, NPK उन्नीस उन्नीस बीस बीस, तेरह जीरो पैंतालीस, जीरो जीरो बावन, लेकिन अब इस समय हम धान की फसल में सही NPK का ही चुनाव करना है और उसी का स्प्रे करना है। किसान भाइयों, जैसे कि हमारी धान की फसल जो है, इस समय बहुत ज़्यादा ज़रूरत है पोटास और फास्फोरस तत्व की और नाइट्रोजन तत्व की। अगर हम थोड़ा देर करते हैं या लेट करते हैं तो हमारी फसल पे बेहतर रिजल्ट नहीं आते हैं। प्रयोग तो हम लोग बहुत कुछ कर देते हैं, लेकिन सही समय का चयन नहीं करते हैं। प्रयोग करते समय यह ज़रूरी सावधानी रखनी होती है सभी फसलों में किसान भाइयों। वैसे NPK का जो आप घर पे भी तैयार कर सकते हैं, घर पे तैयार जो करेंगे आप लोग वो नोट कर सकते हैं। दो किलोग्राम डीएपी, दो किलोग्राम यूरिया और सौ ग्राम चिलेटेड जिंक जो आती है, इसको आप सभी को लेकर घोल अलग-अलग बनाकर फिर एक स्प्रे कर सकते हैं। लगभग सौ से सवा सौ लीटर पानी की आवश्यकता लगेगी। डीएपी रात भर पानी में डालकर घोल को भिगो दें और रखा रहने दें। सुबह उसी को घोल बना के स्प्रे करें। जो मैंने पानी की मात्रा बताई है सौ से सवा सौ लीटर ज़रूर होनी चाहिए। अगर आप ये नहीं करना चाहते हैं तो इस समय जो NPK आप मार्केट से लाएंगे वह आप लोगों को प्रयोग करना है। NPK जीरो बावन चौंतीस, इसमें बावन परसेंट फास्फोरस, चौंतीस परसेंट पोटास होती है। मात्रा डेढ़ किलोग्राम, नाइट्रोजन जीरो परसेंट होती है, इसलिए आप लोगों को अलग से डेढ़ किलोग्राम यूरिया लेनी होगी। अलग अलग घोल बनाना होगा, एक एकड़ में स्प्रे करें, पानी की मात्रा वही रहेगी। इसके साथ में आप लोगों को नोट करनी होगी बात, किसान भाई कुछ तेरह जीरो पैंतालीस NPK का प्रयोग धान की फसल में करते हैं, लेकिन यह सही समय क्या होता है, तेरह जीरो पैंतालीस जो NPK है उसका कब प्रयोग करना चाहिए, आप लोग नोट करें इस बात को। गबोट अवस्था पर ही करना चाहिए। जब हमारे तने हैं गोल हो जाते हैं, तनों के अंदर बालियों का जन्म हो जाए, उस समय तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे करें। कुछ किसान भाई बहुत जल्द स्प्रे करते हैं, लेकिन इससे रिजल्ट अच्छे मिलने वाले नहीं हैं। बालियां निकलने के बाद कौन से NPK का प्रयोग करना चाहिए वह मैं अगले आने वाले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। जो मैंने आपको घर पे NPK तैयार करने के लिए बोला था, तो किसान भाइयों डीएपी में जो फास्फोरस है वो छियालीस परसेंट होती है और नाइट्रोजन भी अट्ठारह परसेंट मिलती है। और अलग से अगर हम लोग जैसे कि जिंक चिलेटेड जो है उसका 100 ग्राम प्रयोग करेंगे तो उसके अंदर 12 परसेंट जिंक होती है। जो किसान भाइयों उन्नीस उन्नीस और बीस बीस NPK के मुकाबले इसमें जो है परसेंटेज बहुत अच्छी होती है, उन परसेंटेज कम होती है। तो किसान भाइयों, जो मैंने आप लोगों को घर पे तैयार करने के लिए बोला है, अगर वो स्प्रे करने जा रहे हैं तब आपको जीरो बावन चौंतीस लाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करने जा रहे हैं तो फिर जो मैंने आपको तैयार करके घोल बताया है उसकी ज़रूरत नहीं होगी, फिर आपको एक ही NPK का प्रयोग करना होगा। इस बात को भी किसान भाई ध्यान रखें। बात आती है पानी, वाटर मैनेजमेंट। खेत के अंदर किसान भाइयों बना के रखें, थोड़ी मात्रा में ज़रूर पानी रहना चाहिए और बीच-बीच में हवा भी लगनी चाहिए, पानी को सुखा भी देना चाहिए। लेकिन गबोट अवस्था से लेकर बालियां निकलने तक पानी आपको बना के रखना है खेत के अंदर, बेहतर रिजल्ट मिलेगा। जो फसल होगी धान की वो एक बराबर एक समय पे पकेगी, सभी दाने अच्छी क्वालिटी में होंगे। तो किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी होगी तो किसान हित में प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना था, अगली जानकारी के साथ बहुत जल्द इसी चैनल पर मुलाकात होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।